नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 2 नवंबर 2021 मंगलवार का दिन है और कार्तिक मास कृष्ण पक्ष आज त्रयोदशी तिथि है, यानी आज धनतेरस का दिन है और आज नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छः बजकर ग्यारह मिनट पे और चंद्रमा की जो स्थिति है वो रहेगी कन्या राशि पर, यानी मिथुन राशि के जातकों आपके चौथे भाव पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं। आज का जो अशुभ समय होगा वह दोपहर दो बजकर उनचास मिनट से लेकर शाम चार बजकर दो मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज पांच बड़ी खुशखबरी मिलेगी, क्योंकि आज धनतेरस का दिन है और आज आप विशेष वस्तुओं की खरीदारी करते नजर आएंगे। मिथुन राशि के जातकों आज उत्सव, आज खुशी मनाने का दिन रहेगा। मिथुन राशि के जातकों आज धनतेरस का दिन है और कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि के दिन धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। आज के दिन सोने चांदी की विशेष वस्तुएं खरीदने का विशेष दिन है और आज अभिजीत मुहूर्त में अगर खरीदें तो ज़्यादा लाभ होता है। कहते हैं आज के दिन कोई भी वस्तु मिथुन राशि के जातकों अगर आप खरीदेंगे तो तेरह गुना उसमें ज़्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी। साथ ही धन्वंतरी भगवान का भी जन्म हुआ था और अमृत कलश लेकर पैदा हुए थे समुद्र मंथन के दौरान। और साथ ही माता लक्ष्मी जी और धन के देवता कुबेर जी की पूजा आज के दिन जरूर करें। मिथुन राशि के जातकों आज कैरियर में बड़ी खुशखबरी मिलेगी। कैरियर संबंधी चीज़ों में आज पहली बड़ी खुशखबरी मिलेगी। अगर किसी प्रकार कोई दिक्कतें चल रही थी, कोई परेशानियां चल रही थी, तो आज के दिन बेहतर लाभ होता हुआ नजर आएगा। यानी कुल मिला के कहा जाए तो मिथुन राशि के जातकों आज कैरियर में सुधार हो रहा है, लाभ हो रहा है, बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिल रहा है। साथ ही साथ जो उच्च अधिकारी हैं वो आपके काम की प्रशंसा करेंगे, आपका सहयोग दे सकते हैं, बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकता है, सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं। यानी पहली बड़ी खुशखबरी आपके कैरियर से रिलेटेड मिथुन राशि के जातकों को मिलती हुई नजर आएगी। साथ ही बड़े अधिकारियों का, उच्च अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा, सहयोग मिलेगा, जो आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है। कुल मिला के कहा जाए तो स्थितियां काफ़ी बेहतर हो रही है, हर प्रकार से लाभ मिल रहे हैं। जो कुछ भी दिक्कतें चली आ रही थी, जो भी परेशानियां आपके जीवन में चली आ रही थी, वो धीरे धीरे अब आपकी समाप्त होती हुई नजर आने वाली है। तो निश्चित तौर पे कहा जाए तो स्थितियां काफ़ी बेहतर हो रही है, हर प्रकार से आपको लाभ मिल रहे हैं। और खासकर आज बिजनेस व्यापार में, कारोबार में भी आज आपको दूसरी बड़ी खुशखबरी कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में मिलेगी और इस डील के रूप में आज आपको लाभ मिलेगा। धन इनकम के स्रोत आय में वृद्धि होगी, हर प्रकार से आपको लाभ देखने को मिलेंगे। हर प्रकार से आपके जो कुछ काम बिगड़े थे वो काम भी बनते हुए नजर आएंगे। यानी कुल मिला के कहा जाए तो मिथुन राशि के को आज महत्वपूर्ण कोई डील फाइनल होगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। हर प्रकार से लाभ, इनकम के स्रोत आय में वृद्धि देखने को मिलेगी। जो भी समस्याएं चली आ रही थी, जो भी दिक्कतें चली आ रही थी, धीरे धीरे वो आपकी समाप्त होती हुई नजर आएगी। यानी कुल मिलाकर कहा जाए तो मिथुन राशि के को आज आपको बिजनेस व्यापार में बहुत ही लाभ मिलेगा, दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा।
और मिथुन राशि के जो सोचे हुए कार्य आपके नहीं बन पा रहे थे वो कार्य आज आपके दिन बनते हुए नजर आएंगे। आज धनतेरस का पावन पर्व है, इसलिए विशेष वस्तुएं खरीदी जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मोर का पंख खरीद सकते हैं, बांसुरी और साथ ही शंख खरीद सकते हैं, माता लक्ष्मी जी के चरण पादुका भी खरीद सकते हैं। मिथुन राशि के जातकों आज के दिन ये विशेष वस्तुएं लाने से घर में सुख समृद्धि की वास होता है। साथ ही धनिया खरीदे थोड़ी सी, ये भी लाभ होता है। कई प्रकार की चीज़ें खरीदने से लाभ होता है। कछुआ खरीद सकते हैं। तो मिथुन राशि के जातकों आज पारिवारिक मुद्दे भी उलझ यानी जो उलझने थे वो सुलझते हुए नजर आएंगे और बेहतर तरीके से यानी कि सॉल्व होता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के कहा जाए तो आज की स्थितियाँ काफ़ी बेहतर हो रही है, हर प्रकार से लाभ मिलेंगे। जो भी दिक्कतें आपके जीवन में चली आ रही थी, जो भी परेशानियां चली आ रही थी, वो धीरे धीरे आज आपकी समाप्त होती हुई नजर आएगी। तो मिथुन राशि के जातकों आज आपका जो वैवाहिक जीवन है वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। और तीसरी बड़ी खुशखबरी कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में तो मिलेगी, लेकिन तीसरी बड़ी खुशखबरी आपको बैंक के क्षेत्र में कोई लोन के रूप में मिलेगा। लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, साथ ही वित्तीय मामलों में आपको काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों वैवाहिक जीवन आपका शानदार रहेगा। चौथी बड़ी खुशखबरी संतान को लेकर मिलेगी। संतान की कामयाबी, संतान की तरक्की और संतान की चाहत पूरी होगी। आज के दिन पति पत्नी के बीच संबंध बेहतर होंगे, पति पत्नी के बीच तालमेल बेहतर होगा और कुछ शॉपिंग कर सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। आज अपने घर के सुख साधनों में वृद्धि होते हुए नजर आएगी। मिथुन राशि के जातकों आज सोचे हुए कार्यों में इजाफा होगा, महत्वपूर्ण काम बनते नजर आएंगे। जो कुछ भी काम में रुकावटें चली आ रही थी, जो कुछ परेशानियां चली आ रही थी, वो धीरे धीरे आज के दिन समाप्त होती हुई नजर आएगी। मिथुन राशि के जातकों आज आपको अपने घरेलू जीवन में ज़्यादातर एक्टिव रहेंगे और फोकस बनाएंगे। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। आज आपको पूरा समर्थन और सहयोग प्राप्त होगा जीवन साथी का। तो वहीं लव लाइफ की बात करें तो मिथुन राशि के जातकों लव पार्टनर के साथ भी बहुत अच्छी जमेगी, उनके साथ ढेर सारी मीठी मीठी बातें हो सकती है, उनके साथ काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करते हुए नजर आएंगे। आज कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें खरीदी खरीद सकते हैं अपने लव पार्टनर को, जैसे कि कुछ ज्वेलरी से संबंधित चीज़ें खरीद सकते हैं, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। कुछ लेन देन का मामला चल सकता है और अपने लव लाइफ के वैवाहिक के रूप में आज बदलने की कोशिश करेंगे या फिर चर्चाएं कर सकते हैं। मिथुन राशि के जातकों आज पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आज आपको यानी पांचवी बड़ी खुशखबरी मिलेगी और आज आप बेहतर तरीके से हर प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। शिक्षा से संबंधित कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। आज शिक्षा के मामले में काफ़ी उत्तीर्ण रहेंगे और फोकस बना रहेगा पढ़ाई लिखाई पर और अपने सहयोगियों को साथ मिलेगा, बड़े अधिकारियों का सहयोग प्राप्त होगा। अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मेहनत भी करते हुए नजर आएंगे। मिथुन राशि के को निश्चित तौर पे कहा जाए तो आज के दिन बहुत अच्छे हो रहे हैं, हर प्रकार से लाभ मिल रहे हैं और आज आपके स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां दूर होंगी। जो कुछ दिक्कतें, जो कुछ परेशानियां आपके जीवन में चली आ रही थी, धीरे धीरे वो आज आपकी समाप्त होती हुई नजर आएगी। मिथुन राशि के आपके जीवन में कई महत्वपूर्ण आपको मौके मिलेंगे, कई महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। जो कुछ दिक्कतें, जो कुछ परेशानियां आपके जीवन में चली आ रही थी वो धीरे धीरे आज आपकी समाप्त होती हुई नजर आएगी। और खासकर घरेलू जीवन में काफ़ी व्यस्त दिखाई देंगे। मिथुन राशि के घर परिवार के लिए कुछ महत्वपूर्ण काम करेंगे, बड़ी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है, ज़रूरत की चीज़ों की खरीदारी करेंगे। विदेश की यात्राएं हो सकती हैं, विदेश से संबंधित कोई महत्वपूर्ण यात्राएं जो आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगी। हालांकि अपनी कीमती चीज़ की देखरेख करें, आज किसी को उधार कर्जा ना दें।
क्योंकि मिथुन राशि के जातकों आज धनतेरस का महापर्व है और आज के दिन आप माता लक्ष्मी और भगवान धन्वंतरी और भगवान कुबेर जी की पूजा आराधना शाम के समय जरूर करें, लेकिन पैसा आज किसी को उधार कर्जा ना दे। आज के दिन दिया हुआ पैसा कर्जा आपको ऋण कर्ज में डुबो सकता है, इसलिए बिल्कुल भी किसी को ना दे। कोई भी कितना भी मांगे, चाहे कोई अपना हो चाहे कोई आपका खास कितना भी हो, आप किसी को भी उधार कर्जा आज के दिन ना दें। और खासकर मिथुन राशि के जातकों निश्चित तौर पे कहा जाए तो स्थितियाँ काफ़ी बेहतर हो रही है। तो आज आपको कई तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि ज़मीन प्रॉपर्टी में कर सकते हैं, रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन में कर सकते हैं, महत्वपूर्ण चीज़ों पर कर सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिलेगा। लेकिन कुछ आप ऐसी चीज़ें हैं जिन पे आप ज़्यादातर ध्यान न दें, ज़्यादातर आप फोकस ना करें तो आपको ज़्यादातर लाभ होगा। जैसे कि आज किसी भी अजनबी व्यक्ति पर ज़्यादा फोकस ना बनाएं या किसी के भी लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखें। आज आप अपने करियर में बड़े अधिकारियों को सपोर्ट मिलेगा जो कि अच्छा रहेगा और बड़ी कंपनियों से ऑफर आ सकता है, किसी मल्टी नेशनल कंपनी से जॉब के लिए ऑफर आएगा। यानी कि जिन जातकों का मिथुन राशि जातकों अभी तक नौकरी नहीं लग पा रही थी, नौकरी से वंचित है या फिर परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, आज के दिन नई नौकरी लगने की उम्मीद ज़्यादातर बनी रहेगी। तो कुल मिला के कहा जाए तो आज पांच बड़ी खुशखबरी मिल रही है मिथुन राशि के जातकों के लिए। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर मेहरून कलर, भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन 82%। तो दोस्तों ज़्यादा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।